हेलो दोस्तों आप सभी का हमारे योटिव चैनल पर हाद दिख स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे मर्द रोजाना दूद के साथ लेए एक चीज चीते की तरह आजाएगी स्फूर्ती तो चलिए दोस्तों शूर करते हैं आज के लाइफस्टाइल में अक्सर सेहत की अंदेखी की जाती है मगर सेहत को दुरूस्त रखने के लिए रात को सोते समय महर इस एक चीज का सेवन आपको ताकतवाब बना सकता है इससे शारीरिक कमजोरी दूर होने के साथ अन्ने कई बिमारियों से भी बचाव होता है तो आईए जानते हैं इसके फाइदे नमबर एक शारीरिक शक्ती बढ़ाने के लिए दालचीनी एक बेहतरीन तरीका है इसमें परचूर मातरा में एंटी उक्सिडेंट, पॉली फेलनॉन, आहरन और फाइबरादी तत्वा होते हैं इसके नीमिस सेवन से शरीर ताकतवाब बनता है नमबर दो ये स्टैमना बढ़ाने का भी काम करता है इसलिए अगर रोजाना रात को सोते समय इसे दूद के साल लिया जाए तो शरीर कमजोरी दूर हो जाएगी और आपका स्टैमना बढ़ेगा नमबर तीन, दालचीनी का ये उपाए पुर्शो के लिए बहुत फाइदमन होता है क्योंकि इसमें एंटी इंफलामेटरी गुन होते हैं इसलिए ये शरीर में मुझूद बैट कलोस्टरोल को कम करता है नमबर चार, ये शरीर में जमे अतरिक्त फैट को भी कम करने में मदद करता है और इससे मुटापा कंट्रोल में रहता है नमबर पांच, दालचीनी में मैगनीज और आयरन जैसे पोश्क तत्व होते हैं जो कैंसर जैसे गातक रोग से लड़ने में भी सक्षम है इसकी चुटकी बर मातरा लेकर एक चम शहद में मिलाकर खाने से रहत मिलती है नमबर छे, ये शरीर से पित को भी बाहर निकालता है इसलिए ये पेट के कैंसर से भी छुटकारा देलाता है नमबर साथ, एक गिलास गुंगने पानी में शहद और दालचीनी पाउडर मिलाकर पीने से गठिया और जोडो के दर से रहत मिलती है नमबर आट, अगर किसी को कम सुनाई देता है, तो उसके लिए भी दालचीनी एक उप्योग्यू शद्दी है रात को सोते समय, कान में दालचीनी के तेल की दो बुंदे डालने से समस्या दूर होती है नमबर नो, दालचीनी सर्दी जुकाम को ठीक करने का रामबान तरीका है एक गिलास गुनकुने पानी में दो चुटकी काली मिर्चिट मिलाकर सुबे खाली पेड पीने से जमा हुआ कफ बाहर निकल जाता है इससे बंदनाक भी खुलती है, आप चाहे तो इसमें एक चमर शहाद मिलाकर भी पी सकते है नमबर दस, दालचीनी में एंटी इंफ्लामेंटरी तत्व होते हैं जो दिमाग के अत्रीक टिशूज में आई सूजन को कम करने में मदद करता है इसके लावा ये अलजाइमर, ब्रेंट्यूमर, मल्टिपर्स, केलरोसिज जैसी गंबीर बीमारियों से भी छुटकारा दिलाता है तो दोस्तों ये था माराज का टोपिक जिसमें हमने आपको बताया के मर्द रोजाना दूद के साथ लेए एक चीते की तरह आजय की सफुर्ती उमीद करता हूँ आपको ये जैनकारी पसंद आए